जय श्री कृष्णा दोस्तों, आज हम इस audiobook summary में 7 money rules जो मेरी हंट के द्वारा लिखी गई है के बारे में समझने की कोशिश करेंगे. कुछ लोग जिन्दगी भर पैसे कमाते रहते हैं, फिर भी अमीर नहीं बनते. तो अमीर बनने का क्या तरीका है और अमीर लोग क्या करते हैं, आएए इस audiobook summary में ये जानने की कोशिश करते हैं. दोस्तो, हम सब इस बात को अच्छे से समझते हैं कि जीवन में पैसे की एहमियत क्या है, और आज हर व्यक्ति अपने जीवन में इतनी भागदौड सिर्फ पैसा कमाने और अमीर बनने के लिए ही कर रहा है. क्यूंकि इस दुनिया में हर आम आदमी अमीर बनना जाता है, और अमीर बनने के लिए वू जी तोड़ मेहनत करता है, मगर फिर एक ऐसा पल भी आता है जब वो थक कर हार मान जाता है, और कड़ी महनत करने के बाद भी दौलत मंद बनने का उसका सपना ऐसे तूटता है मान किसी ने समंदर के किनारे रेत का महल बनाया हो और पानी की एक लहर ने उस महल को धाराशाही कर दिया हो। लेकिन फिर भी इस दुनिया में बहुत से ऐसे लोग मौजूद हैं जिनके पास दौलत की खान है। ये वो लोग हैं जिनको खर्च करने के लिए कभी भी सोचना नहीं पड़ता। अगर भारत की बात करें तो इनमें रिलाइंस के मालिक मुकेश अंबानी और रतन टाटा जैसे बड़े नाम शामिल हैं। लेकिन हम सब जानते हैं कि इन लोगों ने भी अपने करियर की शुरुआत बिलकुल जीरो से की थी। तो ऐसी कौन से खास बात थी, ऐसी कौन से खास समझ थी जो इन लोगों के पास थी और इन्हों ने अपने आपको ऐसे मकाम पर लाकर खड़ा कर दिया कि आज दुनिया इने जुग जुग कर सलाम करती है। दोस्तो ऐसे ही कुछ नियमों को समझाती है मेरी हंट द्वारा लिखी गई किताब सेविन मनी रूल्स फॉल लाइफ। ये किताब उन लोगों के लिए एक बेहतरीन किताब है जो जीवन की खुबसूरती को हमेशा कायम रखना चाहते हैं। ये किताब उन लोगों के लिए है जो अपनी जीवन में अमीर बनने के रहसी की तलाश में हैं। तो दोस्तो आज कुकू FM पर हम उसी रहसी को आपके साथ साजह करेंगे जिसको जानने के बाद आप भी धन कमाने के नियम जान पाएंगे। और ये नियम इतने सिंपल हैं कि इनको फॉलो करके कोई भी इनसान अमीर बन सकता है। मेरी हंट ने इस किताब में बताया है कि दरसल कुछ लोग अपनी समझ और इंटेलिजन्स का इस्तिमाल करके रूल्स आफ मनी को समझ जाते हैं। जिससे उन्हें एक ऐसा पॉजिटिव एटिटूड मिलता है जो उन्हें तौलत कमाने और जीवन में आगे बढ़ाने में मदद करता है। अपनी इस किताब के जरिये मेरी हंट बताती हैं कि आप क्यों नहीं सोचते कि अमीर बनने के लिए डिगरी कोई माइने नहीं रखती। बलकि आपके जीवन में आपको अमीर बनने के लिए डिगरी वाली पढ़ाई से भी बढ़ कराना जाता जरूरी है। और उसे बोलते हैं financial intelligence. हमने एकसर लोगों को ये बात करते सुना है कि G1 में हमेशा financially independent होना चाहिए. Financial freedom ही सब कुछ है. लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि financial freedom का असली मतलब क्या है? अगर नहीं, तो चलिए Mary Hunt की इस किताब से हम financial freedom की बारे में समझते हैं. Imagine कीजिए कि आप एक सुभा सोकर उठे और आप जानते हैं कि आपके पास कितने पैसे हैं और आपके सारे living expenses भी एकदम मुफ्त हैं. बलकि आपके जितने भी goals या desires हैं, वो सब इसमें complete हो जाएंगे. फिर आपको और काम करने की जरूरत नहीं होगी. तब आपको कैसा लगेगा? तब आपको जैसा फील होगा, उसी को कहते हैं financial freedom. दोस्तों, इस बुक का हर एक चैप्टर एक इंसान के पैसों के प्रती behavior और attitude को दर्शाता है. कुछ निश्चित behaviors अच्छे नतीजे की guarantee होते हैं, जबकि दूसरे behaviors असफलता के. पैसे की तीमत मेरी हंट ने अपनी किताब Seven Money Rules of Life में बहुत ही खुबसूरती से पैसे की एहमियत को समझाते हुए बताया है कि पैसे का अपना एक रूल होता है. ये रूल एकदम ऐसा है जो किसी स्कूली शिक्षा या किताबों को पढ़कर नहीं सीखा जा सकता है. अगर कोई अपने जीवन में पैसे के नियम को समझ लेता है, तो वो अपने जीवन के मूलियों, सिध्धांतों को समझ पाने में ज्यादा capable होता है. क्योंकि ऐसा इंसान अपनी financial necessities को आसानी से पूरा कर सकता है. वही इसके विपरीत अगर कोई व्यक्ती अपने जीवन में पैसे के रूल्स को समझने से चूक जाता है, तो वो कभी भी financially independent नहीं हो सकता है. और सारी उम्र दूसरों के हाथ ताकता रहता है. मेरी हंट इस किताब में ये समझाना चाहती है कि यदि आपकी समस्या पैसा है, तो इस मुश्किल का हल पैसे से नहीं हो सकता. क्योंकि जो समस्या है, वही हल कैसे साबित हो सकती है? इसलिए पैसे का गुलाम बनने के बजाए उसके मास्टर बनना सीखें. वही जब व्यक्ति पैसे को अपने नियंतरण में कर लेता है, तो वो financially independent के पत पर आगे चल पड़ता है. कई बार ऐसा भी देखा गया है कि व्यक्ति को खोद के अनुभव से ही पैसे का सही उप्योग समझ में आता है. कभी-कभी लोग अपने personal experience से ही money saving और investment जैसे शब्दों को अच्छे से समझते हैं और अपने जीवन को सफल बनानी के लिए अपने मजबूत इरादों की नियव भी रखते हैं. लेकिन बिना किसी जानकारी के अकसर ये नियव कभी-कबार खोकली भी रह जाती हैं. इसकी वज़ा से व्यक्ति के हाथ में सिर्फ और सिर्फ निराशा लगती है. मेरी हंट दोरह लिखी गई इस किताब में ये भी समझाया गया है कि अगर आपके अंदर बहुत मात्रा में पैसा बनाने की युगिता है, यानि ability of money making and management है, तो आप जरूर अमीर पन सकते हैं और अपने सारे पैसों को अच्छे से संभाल कर manage भी कर सकते हैं. और याद रखिए कि आपका वेतन आपको अमीर नहीं बनाता, आपके खर्च करने की आदत बनाती हैं. Money management और financial ignorance को समझानी के लिए मेरी हंट ने Harvard Business School द्वारा किये गए एक सर्वे की बात की है. इस सर्वे में Harvard Business School ने ये पाया कि लगभग अमेरिका के दू तिहाई लोग ऐसे हैं जो financial management को नहीं समझते. कुछ ऐसे भी हैं जिनको financial ignorance के बारे में बिलकुल भी जानकारी नहीं है. वो लोग ये तक नहीं जानते कि उनके पास मौजूद credit card काम कैसे करते हैं. बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो insurance लेते वक्त उस document पर लिखी गई terms and conditions तक को नहीं जानते. वो लोग ये नहीं जानते कि अगर उनके पास कोई fixed deposit है या फिर उन्होंने bank से कोई loan ले रखा है तो वो उसके ब्याज किस दर पर भुखतान कर रहे हैं. ऐसे समय में बहुत से लोग ऐसे हैं जो उधार लेते हैं लेकिन अमेरिकी सर्वे में Harvard स्कूल को ये पता चला कि जो लोग उधार की प्रक्रिया में आते हैं उन्हें ये तक नहीं पता होता कि उनका ब्याज किस दर पर चल रहा है. मेरी हंट का कहना है कि अगर ये लोग ये समझ जाएं कि वोल लिये गए उधार की प्यासदर पर 20 प्रतिशत तक कम कर सकते हैं तो उनकी उधार की आदे से जादा समस्याएं ऐसे ही हल हो जाएंगे. मेरी हंट ने इस किताब के माध्यम से बड़ी ही सरलता के साथ समझाते हुए बताया है कि एक मिडल क्लास व्यक्ती अपनी पूरी जिंदगी पैसा कमाता है. फिर भी उसकी 90 प्रतिशत प्राब्लम्स पैसों पर आकर अटक जाती है. और उसे लगता है कि शायद वो परियाप्त पैसा नहीं कमा पा रहा है जिससे उसकी सभी जरूरते पूरी हो सकें. मगर यहां प्राब्लम ये नहीं कि वो परियाप्त पैसा नहीं कमा रहा है बलकि इसकी असल वजह money management का ना होना है. आपने बच्पन से कहावत तो सुनी होगी कि पैसा ही पैसे को खींचता है. मगर ये कहावत तभी संभव होती है जब पैसा सही जगा इन्वेस्ट किया गया हो. नहीं तो समय के साथ साथ पैसा भी खर्च होता रहता है. इसलिए समय के साथ money management भी बहुत ज़रूरी विशह बन गया है और लोग भी इसकी ज़रूरत बखुबी समझते हैं. Money management या finance management में आप अपनी आमदनी के अनुसार, अपने खर्चे, सेविंग और इन्वेस्टमेंट को कुछ इस प्रकार मैनेज करते हैं ताकि वर्तमान समय के साथ साथ भविश में भी आपको पैसों की समस्या ना आए. Financial intelligence दोस्तो मेरी हंट ने इस किताब में बताया है कि इनसान का बुद्धिमान होना और financial point of view से जीवन में सफल होना ये दोनों अलग बाते हैं. सफलता अगर बिना असफलता की मिली हो तो वो सफलता बहुत ही ज्यादा जोकिम भरी होती है. Financial point of view से सफल होने के लिए सारी दुनिया का ज्यान होना जरूरी नहीं होता. केवल पैसा कैसे कमाना है इसके नियम जानना जरूरी होता है. दुनिया में कई बार हमने बुद्धी जीवी लोगों को financial रूप से संघर्ष करते देखा है. इसलिए कई बार सवाल आता है कि ऐसा क्यूं होता है? हमारा financial खित्र में बुद्धिमान होना ये विशह लिखने का काराण? कई बार ये सवाल मेरा भी होता था कि ऐसे कैसे होता है कि बुद्धिमान व्यक्ति पैसे के लिए संधर्श करता है और दूसरी तरफ औसतन व्यक्ति फानेंशल पॉइंट अफ व्यू से सफल होता है तो इसी बारे में हम यहां चाननी की कोशिश करेंगे कि ऐसे क्या कारण होते हैं कि financial point of view से सफल होने के लिए कुछ लोग विशिश्चताएं या कुछ अलग विशिश्चताएं होनी होती हैं जो हर एक बुद्धी जीवी व्यक्ति में नहीं होती हैं। व्यक्तियों पर किताबी लिखते हैं वो अची तरह जानते हैं कि उनकी सफलता का क्या राज है। जितना मुश्किल है उतना ही उसे निरंतर संभाले रखना भी मुश्किल काम होता है। उसे योजना बना कर बढ़ाना और टिकाय रखना इसी को financial intelligence कहते हैं। जिसके लिए हमें दुनिया की सारी जानकारी होना जरूरी नहीं होता। और हाँ अमीर बनने के लिए बुद्धी चीवी होना जरूरी नहीं होता। इसके उधारन देके तो हेंरी फोर्ड हो या Reliance Industries के संस्थापक धीरू भाई अंबानी हो। ये कोई दुनिया के जाने माने बुद्धी चीवी नहीं थे। मगर उन्हें पैसे कैसे कमाना है ये अच्छी तरह से मालुम था। कई बार हमारे सामने ये सवाल आता है कि कुछ बहुत कम पढ़ी लिखे लोग और कुछ पढ़ी लिखे लोग Financial Point of View से सफल क्यों होते हैं। ज्यादा ते लोग जीवन में पैसे के लिए संगर्श करते दिखाई देते हैं। इसका महतपूर कारण है हमारी शिक्षा वैवस्था में हमें अच्छी नौकरी कैसे प्राप्त करनी है यही बच्छपन से सिखाया जाता है। अच्छी नौकरी पाने से हम Financial द्रिष्टी से सुरक्षित बन जाते हैं और उसमें भी सरकारी नौकरी मिल जाये तो हमारी बढ़ापी की समस्या खत्म हो जाती है। उसमें से सफल नहीं हुए तो ज्यादा तर पढ़े लिखे लोग मजबूरी में कोई भी नौकरी अपना लेते हैं और अपना जीवन औसतन बसर करते हैं। मेरी हंट के दोरा ये बाते समझाने का कारां हमें जीवन में फाइनेशल रूप से कैसे सक्षम होना है ये शिक्षा प्राणाली नहीं सिखाती। कत्र समाज में जो लोगों को फाइनेशल पॉइंट यह सफल होना है ये समझाने वाले लोग बहुत कम या ना के बराबर होते हैं। इसलिए हम फाइनेशल पॉइंट अव्यू से समाज में जो मानलताएं होती हैं वैसे ही चलते हैं। जिसमें सेविंग करना, ज्यादा जोखिम नहीं लेना, सुरक्षित नौकरी करना, पैसे के लिए काम करना, ऐसे ही कई तरह की धार्राओं के साथ हम जीते हैं। आज लोग financial intelligence को जरूरी नहीं समझते, पर ये बहुत जरूरी है, हमारी सबसे बड़ी पूजी है हमारा दिमाग, अगर इसे अच्छे से प्रशिक्षित किया जाए, तो ये धेर सारी दौलत बना सकता है, वहीं आप प्रशिक्षित दिमाग हमें घरीबी में धकिल सकता है, ज ये सप्लाई और डिमांड को समझने का विग्यान है, दल लौ यानि की अकाउंटिंग, कॉर्परेट, स्टेट और नेशनल कानूनों और नीतियों के बारे में जाग रुकता, दोस्तों हमेशा याद रखिए कि निवेश आते जाते रहते हैं, माकेट घर्टा बढ़ता रह मेरी हंट ने इस किताब के माध्यम से पैसा बचाने का एक बहुत आसान रूल पताया है, इस रूल को हम बच्चपन से ही सुनते आ रहे हैं, लेकिन बहुत ही कम लोग हैं जो इसे रूल को अपने जीवन का हिस्सा बनाते हैं, क्या बता सकते हैं कि वो रूल क्या है? अब ज हम जानते हैं कि आम तोर पर सभी अपने खर्चों की पेमिन्ट पहले करते हैं और उसके बाद जो बच्ता है, उसे सेविंग के तोर पर रखते हैं. इस आदत को एकसे बच्च बजट को मेंटेन करना कहते हैं. अब हम आपको एक अलग तरियका बताते हैं, जिसे कहते हैं से 20 फीसदी हिस्सा बच्चत की तोर पर अलग कर लें इस पैसे को आप अपनी समझदारी के हिसाब से निवेश करें इस से आपके पास खर्चों के तोर पर सेलरी का सिर्फ 75 से 85 फीसदी हिस्सा ही बचेगा इस रकम में से आप सबसे पहले अपने फेक्स्ट खर्चे जैसे रेंट, EMI या प्रीमियम का भगतान करें इसके बचे हुए हिस्से को आप शॉपिंग या अन्ने खर्चों के लिए इस्तिमाल कर सकते हैं तो दोस्तो आपको करोड़ पती बनने के लिए करोणों में कमानी की जरूरत नहीं है सिर्फ सोच समझ कर खर्चा करने और बचत से भी आप करोड़ पती बन सकते हैं अगर आप नियमित रूप से इस तरीके को अपनाएंगे तो आप अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं दोस्तो पैसा कमाना जितना जरूरी है उतना ही पैसा बचाना और निवेश करना भी जरूरी है आप आज salary को कैसे खर्च करते हैं इससे ये पता चलता है कि आप भविश में अपनी salary को किस तरह से इस्तिमाल करेंगे ऐसा सोचना खलत है कि जब आप ज्यादा पैसे कमाएंगे तब बचट करना शुरू करेंगे या फिर अभी आप ज़्यादा नहीं कमाते हैं तो पहले ज़्यादा कमाने पर ध्यान देना चाहिए इसकी बजाए आप हर महीने कुछ न कुछ बचानी की सोचिए चाहे वो चोटी रगम ही क्यों ना हो भविष में एक एक रुपिया काम आएगा इसलिए आज से ही बचाना शुरू करें क्योंकि सेविंग करने का कोई सही समय नहीं होता है आज यवाओं को निवेश या बचट अपनी रोजमर्णा की जिंदगी से समझोता लगता है हो सकता है शुरुआत में ये शायद एक समझोते जैसा ही प्रतीत हो मगर भविष में इसका बड़ा फायदा है जब आप निवेश या बचट शुरू करते हैं तो आपको आपके पैसे में कोई ज्यादा वृध्धी नहीं लगती है मगर एक लंबे अर्से के बाद आपको एक बड़ा अमाउंट मिलता है यानि कि जितने ज्यादा समय के लिए आप निवेश या बचट करेंगे आपको आने वाले समय में उतना ही फायदा मिलेगा दोस्तो 20-30 साल के उमर के बीच कोई भी युवा ज्यादा रिस्क लेने में सक्षम होता है क्योंकि उस पर कोई बहुत बड़ी जिमेदारी नहीं होती एक्यूटी या म्यूचुल फंड में निवेश में बड़ा रिस्क होता है मगर इसमें रिटर्न भी उतना ही बड़ा होता है लिहास अगर युवा इसमें निवेश करें तो उन्हें कम समय में ज्यादा पैसे मिलने की उम्मीद होती है इसलिए सभी युवाओं को हर कोई सलह देता है कि वो जल्दी अपना दीमेट अकाउंट खोलें और अभी से निवेश करना शुरू करते हैं इसके अंदर कई तरह के बजेटिंग प्लांस उपलब्द होते हैं जिनमेंसे आप अपनी जरूरतों के हिसाब से कोई भी प्लान फॉलो कर सकते हैं ये सभी एक तरह से दिशान निर्देश हैं ये इस पर निर्भर करता है कि आप अभी financially कैसे हैं और आपके future plans या goals क्या हैं आप जो भी budgeting rules अपनाएंगे उनमें आप अपनी जरूरतों के हिसाब से थोड़े बदलाव कर सकते हैं क्योंकि हर प्लान हर किसी के लिए सही हो ये जरूरी नहीं है हाँ साथ में ये भी याद रखिए कि आप एकदम कंजूस भी ना हो जाएं क्योंकि जिंदगी में enjoy करना भी तो जरूरी होता है दोस्तों इसलिए अपने और परिवार के मनोरंजन के लिए भी पैसे बचा कर जरूर रखिए जरूरतों और चाहतों में फर्क दोस्तों अपनी किताब में मेरी हंट ने हमारी needs और wants में भी फर्क समझाया है इसके लिए मेरी ने बताया है कि हम सभी इस बात को अच्छे से जानते हैं कि एक आम इनसान को जीवन जीने के लिए सिर्फ रोटी, कपड़ा और मकान की जरूरत होती है और जो कुछ भी हम अपनी जीवन में इस्तिमाल करते हैं, वो सब जरूरत नहीं बलकि हमारी चाहते होती हैं इसमें मेरी हंट ने टैक्सिस और मेडिकल खर्चों को नहीं किनाए लेकिन वो ये बात समझाना चाहरे हैं कि अगर कोई व्यक्ति अपने जीवन में पैसों के एहमियत को सच में समझता है तो उसे जो हमारे लिए सबसे जरूरी मता है, यानि अपनी जरूरत और चाहत के फर्क का पता होना चाहिए मेरी हंटी ने बताया है कि हम जानते हैं, हमारे पास बहुत से रिसोसिस मौजूद हैं, जिनके आधार पर हम अपने जीवन जीने के लिए फैसले करते हैं लेकिन हम ये बात नहीं समझते कि हमारे लिए सबसे ज्यादा जरूरी क्या है और कई बार तो ये भी देखा जाता है कि लोग सिर्फ दिखावे के चक्कर में ही लाकों का नुकसान छेल लेते हैं दरसल मेरी बताना चाहती है कि जरूरत और चाहत में जमीन आसमान का फर्क होता है जिसने इस फर्क को समझ लिया तो समझ ये वो व्यक्ति अपने अमीर होने के सपने को जरूर पूरा कर लेगा एक्जांपल के तौर पर अगर हम बात करें एक भिखारी की तो वो भी अपनी जरूरत को पूरा कर ही लेता है लेकिन अगर चाहत पर आए तो धनकुबेर लोग भी अपनी चाहतों को पूरा करने के चक्कर में भिखारी बन जाते है मेरी हंटी ने समझाया है कि जुसने जरूरत के हिसाब से अपना जीवन बतल लिया समझो वो जिन्दगी की जंग जीत गया जो चाहत की चुह दोड में पड़ा रहता है वो व्यक्ति एक ना एक दिन जीवन में जरूर हार जाता है और अपनी चाहत को पूरा करने के चक्कर में अपने बचाय हुए पैसों से भी हाथ धो बैटता है और जब आपको अपनी जरूरतों और चाहतों में फर्क करना नहीं आता तो चाहते हैं पूरी करने के लिए आप गहर जरूरी चीजों में पैसा खर्च कर देते हैं बाद में इससे आपकी जरूरतें प्रभावित होती हैं जैसे घर का किराया, EMI या मिंटिनेंस, राशन, टॉयलेट्री, इलाज, ट्रेवलिंग खर्च वगएरा हाँ ऐसा भी नहीं है कि बचट के लिए इच्छाओं को पूरी तरह दबाया जाए लेकिन हमें अनुशासन से काम करना चाहिए इसके लिए अपने बचट में आपको पचास या पचीस पचीस का फर्मूला अपनाना चाहिए इसका मतलब है पचास फीसदी खर्च अपनी बेसिक नीर्स के लिए, पचीस फीसदी चाहते हैं पूरी करने के लिए और पचीस फीसदी बचट निवेश के लिए खर्च करना चाहिए ऐसा करने पर आपको कभी financial problems का सामना नहीं करना पड़ेगा लिखा कि अनुसार ज्यादा तर लोगों को अपने पैसे निवेश करने की सही समझ नहीं होती वो पचट खाते में, recurring deposit में या traditional insurance plan में पैसे लगाने को अच्छा निवेश समझते हैं जबकि इन चीजों में आपका पैसा, जमा और सुरक्षित जरूर होता है लेकिन इसकी सही growth नहीं होती बलकि महगाई के असर से उसकी value कम हो जाती है पैसे में आपको अपनी investment planning के लिए एक अच्छे financial planner की मदद लेनी चाहिए उन्हें अपनी जरूरतें, income और future की planning बताएं वो आपको gold, property, सरकारी बचती हो जनाओ, shares, fixed deposit venture और bond में सही अनुपात में निवेश करना बताएंगे जिससे आपको काफी फाइदा होगा दोस्तों अगर आप वाकिए में पैसे को बचाना चाहते हैं तो सिर्फ उन्हीं चीजों पर पैसा खर्च कीजिए जो आपके लिए काफी जादा जरूरी है आप बेकार की फिजूल खर्ची में जब तक पैसा बरबाद करते रहेंगे, तब तक आप कभी अमीर नहीं बन सकते इसके बजाए अगर आप उसी पैसे को अच्छे कामों में इन्वेस्ट करें, तो जरूरत के समय में ये पैसा आपके काफी हद तक कामा सकता है और आपको किसी के भी आगे हाथ पहलानी की जरूरत नहीं पड़ेगी दोस्तो हम सब ये बात जानते हैं कि मुश्किल वक्त में सेविंग ही काम आती है इसलिए मेरी हंट ने अपनी किताब में बताया है कि हमें सेविंग्स और निवेश करके अपना भविशे सुरक्षित करना चाहिए निवेश करते वक्त कई बातों का ध्यान भी रखना चाहिए निवेश जितनी जल्दी शुरू करें उतना अच्छा रहता है ज़स दिन से आपकी इंकम शुरू हो जाए उस दिन से ही आपको निवेश करना भी शुरू कर देना चाहिए इस किताब मेरी हंटी ने बहुत से चोटे चोटे गोल्डन रूल्स की चर्चा की है इन रूल्स को अगर आप भी अपने जीवन में अपना लेंगे तो जरूर अपने अमीर बनने की चाहत को पूरा कर पाएंगे दिरसल मेरी हंटी ने बताया है कि सबसे पहले अपने सभी कर्जें खत्म करने की कोशिश कीजिए जी हाँ नौकरी की शुरुआत में अगर आप पर कोई कर्ज है तो उसे जरूर खत्म कर दें हो सकता है आप पर एजुकेशन लोन हो या फिर कोई अन्य लोन जो आपके माता पिता ने आपकी पढ़ाई के लिया हो सबसे पहले उसे खत्म कर दीजें क्योंकि ऐसा करने से आप चिंता मुक्त होकर पूरी तरह निवेश पर ध्यान दे पाएंगे मेरी हंट ने इस किताब में इस तथ पर भी चर्चा की है कि हर महीने की सेलरी से की गई चोटी चोटी बचट भविश में बड़ा सहरा बन जाती है इसलिए आपको अलग-अलग प्लांस के जरिए ये बचट करनी चाहिए आपको बचट करने के लिए बस आदत बनानी की जरूरत है हमें से ज्यादा ते लोग पूरे महीने का खर्च निकालने के बाद जो पैसे बचाते हैं उसे बचट कहते हैं लेकिन ये बचट करने का बेहतर तरीका नहीं माना जाता और इसमें बचट की संभावना कम होती है बचट का सबसे बेहतर तरीका है कि आप मजूदा समय के साथ भविशी के खर्चों की भी प्लानिंग शुरू करते हैं और उसी के हिसाब से बचट करें पैसा निवेश करते वक्त समय निवेश अवधी का ध्यान जरूर रखे मतलब आप कितने समय के लिए पैसा निवेश करना चाते हैं ये तैकर लीजे याद रखे कि कई सेविंग स्कीम और योजनाएं लौकिन पीरियट के साथ आते हैं यानि इस पीरियट में आप अपना निवेश किया हुआ पैसा नहीं निकाल सकेंगे इसलिए किसी सेविंग स्कीम को चुनते वक्त लौकिन पीरियट का ध्यान जरूर रखे इसके साथी कहीं भी पैसा लगाने से पहले निवेश विकल्पों की तुलना ठीक से करनी चाहिए आपको देखना चाहिए कि किस स्कीम या योजना ने बीदे सालों में कितना रिटन दिया है और यहाँ निवेश करना सुरक्षित है या नहीं निवेश का प्लान करते वक्त बहुत ज्यादा समय के लिए या बड़े बड़े लक्ष बनाने से भी बचे बड़े लक्ष को छोटी छोटे हिस्तों में बाटें इसके दो फाइदे होंगे पहला आप अपने निवेश की सही तरह से निक्रानी कर सकेंगे दूसरा अगर आपका निवेश सही रिटन नहीं दे रहा है तो आप कुछ समय बाद उसके मैच्योर होने पर उसे कहीं और निवेश कर सकते हैं मेरी हंटी ने बताया है कि पैसे बचाने के लिए एक अलग ऑनलाइन सेविंग्स अकाउंट भी खुला जा सकता है बैंक में बचत खाता होना इसलिए जरूरी है क्योंकि ये अमर्जनसी फंड के रूप में काम करता है इसमें से जब जरूरत हो पैसे निकाले जा सकते हैं लेकिन ये पैसे अगर FD, NAC जैसी योजनाओं में डाल दें तो एक तैस समय के लिए इन्हें नहीं निकाला जा सकता है इसलिए बचत खाता होना जरूरी है बचत खाते में आटोमेटिक मनी ट्रांसफर का सिस्टम सेट कर दें यानि कि एक निश्चित रखम के बाद जो भी पैसा बढ़ेगा वो राशी FD खाते में ट्रांसफर हो जाएगी मालीजिए आपने बचत खाते की राशी 25,000 उपे निर्धारित कर दी तो आपके खाते में जब उससे ज़्यादा पैसा होगा तो वो आटोमेटिक FD खाते में ट्रांसफर हो जाएगा इससे बचत खाते से अधिक FD खाते में बियाच की कमाई होगी दोस्तों, खरीदारी के लिए डिसकाउंट कूपन, आफर और उपलब्ध अन्य योजनाओं का उप्योग भी जरूर कीजे ये कमपरिटिवली कम पैसे में चीजे खरीदने में मदद करता है आज ज़्यादा तर प्रोड़क्स पर ऑनलाइन और आफलाइन कई आफर्स उपलब्ध होते हैं खर्च को कम करने के लिए उन प्रस्तावों का उप्योग कीजे इससे आपको अपने बिलों पर लगबग 10 से 20 प्रतिशत की पचट करने में मदद मिलेगी लालच से दूर लिखक के अनुसार इस दुनिया में वही व्यक्ति सबसे धनवान हैं जिनके पास संतोश नामक धन है पैसा बचाने के साथ साथ सेविन मनी रूल्स फॉर लाइफ किताब में मेरी हंट ने लालच के बारे में भी काफी चर्चा की है मेरी हंट बताती है कि लालच हमारा दूसरा सबसे बड़ा शत्रू है क्योंकि ये कभी भी आपके जीवन में संतोश की स्थिती पैदा नहीं होने देता ये डर का बहुत करीबी रिष्टेदार है क्योंकि डर आपको हमेशा इनसिक्योर फील करवाता है तो वहीं लालच आपके जीवन की मौजूदा स्थिती को बिगाड़ के रख देता है इसलिए कभी भी आपको अपने जीवन में डर और लालच को नहीं पनपने देना चाहिए मेरी हंट ने इस किताब में ग्रेटिट्यूट के बारे में बात करते हुए कहा है कि लालच और किसी भी चीज़ को ज्यादा मातरा में हासल करने के इच्छा भी इनसान के लिए काफी खतरनाक सिद हो सकती है क्योंकि इस इच्छा की वज़ा से ही इनसान गलत तरीके से पैसा कमाना शुरू कर देता है और ये चीज़ किसी से भी चुपी नहीं है कि गलत तरीके से कमाया गया धन लंबे समय तक नहीं टिकता ये लालच ही तो है जब आप अपने जीवन में बड़ी गाड़ी, बड़े घर और महंगे इलेक्टरॉनिक गैज़ट्स को खरीदने के इच्छा करने लगते हैं आपको ऐसा लगने लगता है कि कहीं आपका जीवन इन महंगी गैज़ट्स के बिना अधूरा है लालच जब भी आपके कान में आकर बोलता है तो आप अपने आपको गलत रास्ते पर धकिल देते हैं इसलिए हमें अपने जीवन में लालच का पीछा चोड़ कर संतोश करास्ता पनाना चाहिए मेरी हंट पताती हैं कि अगर कोई व्यक्ती संतोशी है तो वो हमेशा उतिने में खुश रहेगा जितना उसके पास है लेकिन लालची व्यक्ती हमेशा यही कहेगा कि जो कुछ भी उसके पास है वो सब कुछ काफी कम है और वो उससे कहीं ज्यादा कि आशा करता रहेगा इसलिए संतोशी और लालची व्यक्ती एक समय पर एक साथ एकठे नहीं रह सकते मेरी हंट ने गौर्डन गैको का उधरन देते हुए पताया है कि कि इस प्रकार लालच की वज़ा से किसी का भी जीवन पर बात हो सकता है अगर हम बात करें गौर्डन गैको की तो उन्होंने एक फिल्म में काम किया जिसका नाम था वॉल स्टीट इस फिल्म में एक डायलोग था ग्रीट इस गुट ये डायलोग काफी प्रचलित हुआ लोग सिनेमा घरों में इस फिल्म को देखने के लिए उमर पड़े उस समय इतनी भीर देखी गई कि लोगों को टिकट खरीदने के लिए घंटों इंतजार करना पड़ने लगा इसको बेहतरीन तरीके से समझाने के लिए उन्होंने कहा कि लालच अपने सभी रूपों में है फिर जाहे वो धन का लालच हो प्यार का लालच हो या पढ़ाई का ही लालच हो वो हर तरेके से आदमी को उपर की तरफ उचालता है और फिर धडाम से नीचे गिरा देता है असल में उन्होंने ये इस वज़ा से कहा क्योंकि जब ये फिल्म रिलीज हुई थी तब संयोक्तिराज अमेरिका की स्थिती काफी खराब थी दरसल उस समय वहां की मुनिसिपल कॉर्परेशन लालच की वज़ा से स्थिती को बिगाड बैठी थी उन्होंने तब ये भी कहा था कि अमेरिका दूसरी बड़ी शक्ती बन चुका है लेकिन इसका व्यापार घाटा और राजकी एकोश घाटा किसी बुरे सपने की तरह ही है गौडन गैकों की आँकों ने ये भी बताया कि लालच अच्छा है क्यूंकि इसी की वज़ा से अमेरिका जैसी बड़ी वे आर्थवयवस्ता चर्मरा गई इसलिए मेरिहंट कहती हैं कि हमें जितना हो सके उतना लालच से दूर रहना चाहिए अब लालच से दूर रहने के लिए भी मेरिहंट ने कुछ ऐसे तरीके सुझाए हैं जिनका इस्तिमाल करके लालच की पकड़ को कमजूर किया जा सकता है दरसल मेरी हंट ने सुझाओ दिये हैं कि हमें अपने मतलबी सपनों को छोड़ कर अपना दिल नरम करना चाहिए और जिन लोगों को सच में पैसों की जरूरत है उनकी मदद करनी चाहिए हमें हमारे दिल में इतना प्रेम भाव रखना चाहिए कि हमारे दिल में मौझूद लालच अपने आप खत्म हो जाए यानि कि दूसरों को अपनी तुल्ना में उपर रखो जब उनको जरूरत हो तब उनकी मदद करो दोस्तों देने का भाव लालच की पकड़ को कमजोर करने का एक सबसे बहतरीन तरीका है लेकिन इन सब के बीच मेरी हंट ने कुछ ऐसे नियम भी बताए हैं जिन कस्टमाल करके आप किसी को अगर मदद दें तो वो और भी बहतरीन हो सकती है मेरी हंट का कहना है कि किसी को सिस्टेमेटिक तरीके से मदद दें जैसे कि आप उनके बिल भर सकते हैं उनकी सेविंग्स में कुछ मदद कर सकते हैं या उनका पैट्रोल का टैंक भर सकते हैं साथ ही ये भी याद रुखे कि जभी आप किसी को देना शुरू करें तो आपका attitude एकदम positive होना चाहिए। आपके इरादे एकदम पके होने चाहिए और positive होने चाहिए। कभी भी किसी को किसी मजबूरी या फिर किसी भी तरीके के दबाओं में आकर कोई भी उपहर मत दीजिए या उसकी मदद मत कीजिए याद रखिए जब भी किसी की मदद कीजिए पूरे चेरफुल तरेके से कीजिए ताकि आपसे मदद लेने वाले लोग भी हमेशे आपको याद रखें दोस्तों हमें तब कितना गुसा आता है जब वास्तों में पैसों की जरूरत हो लेकिन पर्स खाली मिले इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपके पास कितने ज्यादा या कितने कम पैसे हैं लेकिन उन पैसों को समझधारी के साथ खर्च करना ही एक अच्छा उपाय है जिससे आप बहुत से पैसे बचा भी सकते हैं मेरी हंट ने Seven Money Rules for Life अपनी इस किताब में इस बात की भी चर्चा की है कि किसी को भी अपनी जीवन में गहर जरूरी खर्चों को कैसे कम करना चाहिए इस बात को हम ही जानते हैं कि ये गहर जरूरी खर्चे ही हैं जो हमें सेविंग्स करने से रोख देते हैं मेरी हंट का कहना है कि बहुत सारे लोग ये मान कर चलते हैं कि उनके जीवन के जो ये घर जरूरी खर्चे हैं वो काफी जरूरी हैं। वो लोग ये नहीं जानते कि सभी जरूरी खर्चे अगर मेंटेन करके किये जाएं तो इन खर्चों से ही सेविंग निकल सकती है। कियोंकि इन खर्चों में मुक्यरूप से किराय, किराने के बिल, फोन और कार के बिल मौझू होते हैं। अलगी जब हम ये मान लेते हैं कि वही हमारे एक मातर जरूरी खर्चे हैं और इन्हें हम अपनी इंकम के साथ साथ बढ़ाते रहते हैं तो ये खर्चे इर्रेगुलर बन जाते हैं। खर्चे और भुक्तान जो हम हर महीने करते हैं आम तोर पर एक बहुत बड़ी समस्या नहीं है। लेकिन जब ये खर्चे जरूरत से ज्यादा हो जाते हैं तो ये समस्या बनने लगते हैं। ऐसे मेरी हंट ने बताया है कि अपने खर्चों और आमतनी पर नज़र रखिए जिससे आपके सामने आपकी एकॉनमिकल कंडिशन की एक किलियर पिक्चर आएगी। रसीदें सभाल कर रखिए या बजट लिखने के लिए बनाई गई नोट बुक में अपनी खरीदारी लिखिए, अपने हर महिने के बिल की एनलेसिस कीजिए और इन खर्चों को अपने बजट में चोड़िए। कैटेगरी के अनुसार अपनी खरीदारी को मेंटेन करें जैसे फूड, क्लोज, एंटरटेन्मेंट, एक बार आप अपनी खरीदारी पर कुछ समय तक नज़र रखें और फिर हर कैटेगरी के लिए एक मंतली या वीकली लिमिट पनाएं। ध्यान रखें, कुल बजट आपके उस समय की आमदनी से कम होना चाहिए। साथी अगर संभव हो तो एक्स्ट्रा सेविंग्स के लिए भी कुछ राशी छोड़ दें। इसी तरह बुद्धिमानी से बजट करने के फैसले से हाथों हाथ बचत होती है। बजट के द्वारा आप हर महीने जितनी पूझी जमा करते हैं उसे एक सेविंग अकाउंट या अन्य ब्याज देने वाले इन्वेस्टमेंट में लगाईए। जितनी ज्यादा रकम आप हर महीने बचाएंगे आपकी फानेशल इस्थिती भी उतनी अधिक बेहतर होती ज्यादा तो लोग जिन्दगी भर ये नहीं समझ पाते कि असल बात ये नहीं है कि आप कितना पैसा कमा पाते हैं बलकि ये है कि आप कितना पैसा रख पाते हैं। सारी समस्याओं को सुलजा सकता है तो आपको काफी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। बुद्धी से समस्याओं सुलज़ती हैं और पैसे आते हैं। अगर आपके पास पैसे की समझ नहीं है तो पैसा चाहे आपी जाए पर ज्यादा देर तक नहीं टिकता। और अब अगर आप जानना चाहते हैं कि मेरी हंट ने ऐसे कौन से तरीके बताए हैं जिनका इस्तिमाल करके आप अपना पैसा वेवस्तित रूप से खर्च कर सकते हैं, कैसे बनाए अपना बजट? दोस्तों जब भी बात आती है पैसे बचाने की तब अखसर लोग गहरी सोच विचार में पढ़ जाते हैं, क्योंकि पैसे बचाने की बेसिक रुकारिमेंट एक बेहतरीन बजट होता है, क्योंकि बजट से आपको अपने बकाया उधार को चुका पाने में, अपने फाने भव अपने ही बनाए हुए बजट के बाहर खर्चे करना आसान और बहुती आम बात है, बेशक पहले आपने उस बजट को मेंटेन करने के लिए कितनी भी मेहनत की हो, लेकिन कभी न कभी ये बजट तूटी जाता है, बात तो काफी आसान लगती है, मगर बजट को पार कर जाना आसान नहीं होता, जहें आपने पहले से उसे बना कर रखा भी हो, अपने खर्च करने की आदतों का ध्यान रखिए और इस पर भी कि आपका पैसा कहा जा रहा है, पिछले बिल, बैंक और ग्रेडिट कार्ड के स्टेटमेंट्स और दूसरी रसीदे एक अठा कर लीजे, जि साथ ही ऐसी अनिलेटिक्स भी दे सकते हैं, जिनसे आप अपने भविश के कैश फ्लो का अंदाज़ा लगा सकें, और अपने खर्च करने की आदत को और भी बेहतर समझ सकें, क्या आपका कोई फिक्स्ट वेतन है, जहां आपको पता चलता है कि आपको प्रती मा या प्रती स जाते हैं, उसको आपकी आई नहीं कहा जा सकता, उधारन के लिए हो सकता है कि आप प्रती मा 25,000 रुपए घर ले जाते हो, मगर इसमें से टेक्स नहीं कटा है, पता लगाए कि आपको कितना टेक्स देना है, और सही आँकणा जानने के लिए उसमें से टेक्स की राशी को सकते हैं और अगर नहीं मिलता है तब आपको उसकी चिंदा करने की ज़रूरत नहीं है अगर आपका खर्च आपकी आएसे अधिक है तब आप अपनी हैसिय से बढ़कर खर्च कर रहे हैं आपके बजट को दो ग्रुप में विभाजित किया जाना चाहिए इनमें शामिल होते हैं नियमित मासिक वे जैसे बिल्स, बीमा, लोन की किस्त, भोजन और कपड़े तथा घरिलू समान ये expenses वो होते हैं जोकि fixed नहीं होते हैं तथा जो optional होते हैं इसमें बचट, मनरंचन, छुट्टियों का fund तथा अन्न expenses शामिल होते हैं पैसे बचाने के ऐसे भी तरीके हैं जिनसे tax लाभ मिल सकते हैं कुछ धराओं के अंतर गत कुछ विशेश प्रकार की निवेश होते हैं जिनमें पैसे बचा कर आप tax में कमील आ सकते हैं कुछ company ऐसी भी हैं जो आपके retirement contribution को match कराती हैं जिससे आपकी budget और भी अधिक हो जाती है आपको बड़े खर्च को कम करना सबसे बुरा लग सकता है मगर budget के अंतर रहने का ये सबसे आसान तरीका होता है अगर आप हर साल चुट्टियों पर जाते हैं तब इस साल घर पर रहने का विचार कीजिए अगर आप किसी महगी सर्विस या product का अनन लेते हैं तब उसे पहचान कर उस खर्च को कम करने की कोशिश कीजिए अगर आप साबताहिक मसाज करवाते हैं या आपको महगी wine का शौक है तब अपने इन शौकों की frequency को कम कर दीजिए ताकि आप इन पर महीने या दो महीने में एक बार ही खर्च करें generic brands के इस्तिमाल करके और अधिक तर घर पर ही खाना खाकर आप छोटे छोटे खर्चों से भी बचेत कर सकते हैं कोशिश कीजिए कि सबताह में एक या दो बार से अधिक बाहर खाना ना खाएं कुछ समय के लिए किसी सस्ते फोन प्लान पर सुइच करके, अपने टेलिवीजन के पैकेज को कम करके, या अपने घर की एनरजी एफिशेंसी को सुधार कर देखे, कि क्या आप अपने फिक्स्ट खर्चों को कम कर सकते हैं, क्रेडिट को मेंटेन कीजिए. दोस्तो इस एपिसोड में हम चर्चा करेंगे कि कैसे मेरी हंट अपने क्रेडिट स्कोर को बेहतर करने के नए फार्मूले सिखा रहे हैं, और ये फार्मूला अपना कर कैसे कोई भी अपने क्रेडिट स्कोर को सुधार सकता है, और लोन लेने के लिए एक सही स्कोर कार्ड तय दोस्तों ये किताब उन लोगों के लिए एक उपहार है जो खुद को उधार के जाल से निकाल देना चाते हैं। पर अन्य बैंकों से लोन लेना पड़ता है। तब आपने सोचा है कि लोगों को फोन कर लोन देने की पेशकर्श करने वाले बैंक आपको इसके लिए क्यों बना कर देते हैं। इसका बड़ा कारण है आपका क्रेडिट स्कोर खराब होना। अगर आपने समय पर लोन नहीं भ संबंदित आपके भुकतानों के रिकॉर्ड्स को मासिक आधार पर बैंकों और अन्य कर्जदाताओं द्वारा सिबिल के पास जमा किया जाता है। इसी आधार पर आपका क्रेडिट स्कोर रिकॉर्ड तक यार होता है। अगर आपने किसी लोन का सेटिलमेंट किया है या आ आपको किसी भी तरह के लोन मिलने का चांस बहुत ही कम है। इस बात की बहुत संभावना है कि आपकी लोन एप्लिकेशन को रिजेक्ट कर दिया जाए। इसलिए आपको अपना स्कोर ज्यादा रखना है क्यूंकि आपका स्कोर जितना स्यादा होता है आपके लोन आविदन के मन्सूर होने की संभाब नाए उतनी ही अधिक होती हैं। ये भी याद रखिए कि उतना ही लोन लें जितना की आप समय पर चुका पाएं। आप अपनी EMI समय पर चुकाएं। अगर आप अपने किस्तों को अकसर ही निश्चित समय अवधी में चुकाने में चूक जाते हैं ये एक Unsecured Loan होता है जो कि आपके Credit Score को सरवधिक प्रभावित करता है। जो लोग समय पर Loan का भुकता नहीं कर पाते हैं। वो अकसर Loan Settlement कर लेते हैं। और सुचते हैं कि उन्हें इस Loan से चुटकारा मिल गया। लेकिन ये थारणा पूरी तरह खलात है। इससे आपको बैंकों से आने वाले फोनों से तो चुटकारा मिल जाएगा पर समस्या कम होने की जगह बढ़ जाएगी। इस माध्यम से बैंकों की कुछ रिकवरी हो जाएगी लेकिन ये सर्टिल्मेंट सिबिल रिपोर्ट में जरूर दिखाई देगा। अब आब अगले साथ साल तक को से बड़ा positive प्रभाव होता है। समय पर भुक्तान करने से आपका score बढ़ता है। यदि आप देर करते हैं तो इसमें कमी आती है। देरी से भुक्तान करने पर फिर चाहे वो credit card की payment हो या आपकी EMI उसका आपके credit इतिहास पर नकरात्मत प्रभाव परता है। और उधारदा से loan की repayment time पर नहीं कर पाते हैं तो इससे हमारा civil score खराब होता है। credit card के bill का payment due date तक ना करने पर भी यह हमारा score कम कर देता है। जब हम minimum payment due भी pay नहीं करते हैं। तो loan या credit card देने वाले bank या किसी भी non banking financial company के साथ dispute होने से जो अभी resolve नहीं हुआ है। dispute किसी भी कारण से हो सकता जैसे fraud transaction, incorrect fees charged आती ये हमारे score पर बुरा प्रभाव डालता है। medium impact दोस्तों इसकी नाम से ही पता चल दा है कि ये हमारे score पर मध्यमस्तरिय प्रभाव डालता है। जब हम unsecured loans का ज्यादा इस्तिमाल करते हैं और secured loans बहुत कम या नहीं लेते हैं तो ये भी हमारे credit score पर medium impact डा हर महीने खर्च कर देते हैं तो इसका भी negative impact हमारे score पर पढ़ता है। कम समय में बहुत सारे loan ले लेने पर जैसे मान लीजे कि हम 6 महीने में 4-5 loan ले ले लेते हैं तो ये भी हमारे score खराब करेगा। low impact ये हमारे score पर कम प्रभाव डालता है। कम समय में अधिक loan inquiry करने पर भ हो जाता है। इसलिए कम समय में अधिक loan inquiry नहीं करनी चाहिए। बार-बार credit score चेक भी नहीं करना चाहिए क्यूंकि इससे भी score खराब होता है। इनके अलावा और भी कई कारण है जो credit score को खराब कर सकते हैं जैसे joint loan लेने पर अगर कोई payment time पर नहीं होता है या default हो जाता है तो ये दूनों के credit score पर negative impact डालता है। फिर इस वास से फर्क नहीं पड़ता है कि loan की repayment कौन कर रहा है। चाहे कोई एक व्यक्ति कर रहा हो या तूनों पेमेंट ना होने पर दूनों के score पर फर्क पड़ेगा ही पड़ेगा। तो दोस्तों यही नियम है joint credit card का भी। credit card बि जिसने loan लिया है वो कोई default कर दे तो ये भी हमारा score खराब कर देगा क्योंकि हमने उस loan की guarantee ली थी। इसके लावा bank में उस loan की भरपाई भी करने को कहेगा। मान लीजिए कि एक company है जिसके नाम पर हमने loan लिया है और हम उस company के मालिक हैं या उसमें partner हैं या फिर डिरेक्टर या proprietor वगरा हैं और वो loan default हो जाता है तो ये भी हमारा civil score खराब करेगा। कभी कभी ऐसा हो जाता है कि हमारे loan का पूरा payment कर देने के बाद वो information ठीक से update नहीं हुई होती है और वो loan open दिखा रहा होता है या payment due दिखाता है तो ये भी हमारा civil score खराब कर देता है। इसलिए हम अगसे लोग अपनी जरूरतों या फिर अचानक आई जरूरतों को पूरा करने के लिए उधार की रखम लेते हैं लेकिन बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो समय पर उधार ना चुका पाने के वज़ह से अपना बहुत कुछ हार चाते हैं। मेरी हंट ने Seven Money Rules of Life किताब में उध उधारी के नियमों के बारे में भी चर्चा की है। उन्होंने बताया है कि व्यक्ति को हमेशा वही चीज उधार या उतनी रखम ही उधार लेनी चाहिए जिससे वो आसानी से बिना किसी परेशानी के वापस कर सके। ये Smart उधारी का सबसे पहला नियम भी है और ये काफी अधनों से परे जाकर उधार नहीं लेना चाहिए। हमेशा सिर्फ ऐसा कर्ज लें जिससे आप आसानी से चुगा सके। इस नियम के बारे में अगर विस्तार से चर्चा करें तो मेरी हंड बताती है कि कार की EMI 15% से अधिक नहीं होनी चाहिए। जबकि Personal Loan की EMI मंतली इंकम के 10% से अधिक नहीं होनी चाहिए। कर्ज लेने में तब तक कोई बुराई नहीं है लेकिन आपको इसके Final Outcomes का भी पूरी तरह से पता होना चाहिए। आम तोर पर दो तरह की लोन होते हैं एक है Property निर्मार्ण से संबंधित। मकान खरीदने या शिक्षा के लिए जब आप तीस लाग रुपए का मकान खरीदते हैं तो इस तरह आप अपने लिए Property का निर्मार्ण भी कर रहे होते हैं भविश में जिसके क्यमत बढ़ने की संबावना होती है इससे किराई की बचट भी होती है इसी तरह से जब आप Education लोन लेते हैं तो आप रोजगार की अपनी कम होनी शुरू हो जाती है जबकि आपको कर्स का भुगतान तो कार की किमत की आधार पर ही करना होता है लेकिन जैसे-जैसे समय बीत रहा होता है उस कार की क्यमत कम होती चली जाती है इसलिये जब भी Loan ले उस समय इस बात का ध्यान दखखें कि आप जो Loan ले रहे हैं वो क जाया है कि जिन्दगी की हर जरूरत को पूरा करने के लिए हमें पैसे की जरूरत होती है और इसलिए हम सभी अलग अलग तरेकर से पैसे कमाते भी हैं कोई जॉब करता है कोई बिजनिस करता है कोई नविशक बनता है तो कोई कमपणी बनाता है जिनके जरीए कोई 5,000 रुप हजार कमाने वाले को पैसे की समस्या होती है और क्या पांच लाग या पांच करोड कमाने वाले को पैसे की समस्या नहीं होती है तो जवाब है पैसे की समस्या किसी को भी हो सकती है चाहे कोई पांच हजार कमाए या पचास समस्या के कारण अपने आपको दिवालिया घोशित करना पड़ता है और यहां तक की लाखों और करोनों रुपे कमाने वाले हमारे फिल्म स्टार्स भी यहां तक की खिलाड़ी भी कभी-कभी पैसे की बहुत बड़ी-बड़ी समस्याओं से परिशान हो जाते हैं। फिल्मों की सफलता से अमिता बच्चन अपने पैसे की बड़ी समस्याओं से बाहर निकल पाए। इसके लाबा बॉलिवुड के सबसे स्टाइलिश, रोमेंटिक और सफल हीरो शारू खान को भी रॉवन मूवी के फ्लाप होने पर बहुत ही ज्यादा पैसे का नुखसान और वो पैसे की समस्याओं से परिशान हो गए थे। हालकि उनकी दूसरी फिल्मों के हिट होने से अपने पैसे की समस्याओं से वो जल्दी ही बाहर निकल गए। ऐसे ही बहुत सारे फिल्म स्टार्स, खिलाडी और दूसरी नामी हस्तियां हैं जो करोणों कमाती हैं लेकिन कभी-कभी उनके उपर पैसे की ऐसी समस्या आती है जिनसे वो बहुत ज्यादा परिशान हो जाते हैं। इन सभी एक्जांपल से एक बात तो तैह हो जाते हैं कि पैसे की समस्या सभी को होती है। और इस मनी प्राबलम से जुड़ी जो बात मेरी हंट ने बताई है वो ये कि जो व्यक्ति भी पैसे को सही से नहीं सभलना चानता या जो जरूरत से ज़्यादा रिस्क उठा लेता है उसके फेल होने पर वो पैसे की बहुत बड़ी प्राबलम में आ जाता है। दोस्तो पैसे की प्राबलम सबको होती है। सारा खेल इस बात का है कि आप अपने पैसे क समस्या से बाहर निकलने में काफी मुश्किले आ सकती हैं। तो अब सवाल यह है कि आप अपने पैसे की समस्या यानि फाइनेशल प्राबलम से बाहर कैसे निकल सकते हैं। तो इसका जवाब है पैसे की प्राबलम से बाहर निकलने के लिए आपको अपने फाइनेशल समझ क पढ़ाना होगा, आपको अपने फाइनांस के ऊपर कंट्रोल करना सीखना होगा, और अपने फाइनेशल समझ को पढ़ाने के लिए आपको अपने आपको फाइनेशली एजुकेट करना होगा, आपको परसनल फाइनांस के बारे में सीखना होगा, ताकि आप अपने पैसे को क ध्यान में लगते हुए कम से कम रिस्क के साथ अच्छे रिटन्स वाले इन्वेस्टमेंट के बारे में भी सीखना होगा. इर्रेगुलर इंकम की प्राब्लम दोस्तो मेरी हंटी ने अपनी इस किताब Seven Money Rules for Life में उन लोगों का भी खास ध्यान रखा है जिनकी इंकम रेगुलर नहीं होती. रेगुलर इंकम का मतलब होता है कि ऐसी इंकम जो किसी महीने जादा होती है तो किसी महीने कम होती. जिन लोगों के पास रेगुलर इंकम का कोई सोर्स नहीं होता उन लोगों को अक्सर सेविंग्स करते समय परिशानी का सामना करना पड़ता है। इर्रेगुलर इंकम वाले लोगों के लिए फाइनशल प्लानिंग बिलकुल अलग चीज़ होती है। इसकी वज़ाई यह है कि ऐसे लोगों को ये तो पता होता है कि खर्च कहां कहां करना है। लेकिन दिक्त यह है कि इन्हें सोर्स ओफ इंकम की जानकारी नहीं होती। ऐसे केस में इंकम और खर्च को बैलेंस करते हुए एक प्लान बनाना सबसे चैलेंजिंग काम होता है। यानि कि अगर आप अच्छे तरीके से सोच समझ कर प्लान बनाते हैं तो इससे आपको अपने रोज मर्रा के खर्चों को मैनेज करने में मदद मिलती है। साथी आपको अपनी लाइफ के महतपून लक्षियों को हसिल करने में भी हेल्प मिलती है। दोस्तों लेखक के अनुसार, अनुशासित रहना सकसिस का सबसे बड़ा मंतर है। उधरन के लिए बढ़िया इंकम होने पर आपको बे मतलब बहुत ज़्यादा खर्च करने से बचना चाहिए। इसके वज़ाए ये है कि बहुत ज़्यादा खर्च करने के बाद अचानक से रुपे की ज़रूरत पढ़ने पर आपको काफी अधिक इंट्रेस्ट रेट पर पर परसनल लोन लेना पड़ सकता है। या क्रेडिट कार्ड के इस्तमाल करना पड़ सकता है। यहां ये नोट करना जरूरी है कि अगर आप अपने प्लान पर नहीं टिकते हैं तो उसे तयार करने में लगा समय बेकार चला जाता है। अगर आप अपने प्लान से इधर उधर भटकते हैं, तो आपको अपने गोल को हासिल करने में दिक्कत हो सकती हैं, और आप अपने आपके लिए प्राबलम खड़ी कर लेते हैं, इसलिए अपने प्लान के साथ ठीके रहिए और जरूरत पढ़ने पर किसी प्रोफेशनल से ऐसे वक्त में इंकम का दूसरा सोर्स होने से आपके फाइनांस को जरूरी स्टेबिलिटी मिलती है। आज के समय में फ्री लांसर लोगों के लिए कई आनलाइन प्लैटफॉर्म मुझूद है। आपको सिर्फ ऐसे प्लैटफॉर्म पर अपना प्रोफाइल अपलोड करना होता है। इसके बाद पोटेंशल क्लाइंट्स आपसे कॉंटेक्ट करते हैं। इसके अलावा आप अपनी स्किल से मैच करने वाले जॉब को भी देख सकते हैं। जिस प्रकार अलग-अलग फंड्स में इन्वेस्टमेंट जरूरी होता है, उसी तरह इंकम का एक से अधिक सोर्स डेवलप करना भी एहम होता है। इससे होता यह है कि अगर एक जगह से इनकम आनी बंद हो जाती है तो दूसरे सोर्स से आपका खर्च निकलता रहता है। इस किताब मेरी हंट ने इस्टिशा में सबसे पहला स्टेप ये बताया है कि हमें किसी भी तरह की इमर्जनसी के लिए सेविंग करना है। इसके लिए एक साल के खर्ची के बराबर रुपए किसी लिकुट फंड या फिक्स्ट डिपॉजिट में डाल कर छोड़ दीजे। इमर्जनसी फंड नहीं होने पर आपको जरूरत पढ़ने पर अपनी संपत्तियों को बेच कर रुपए पैसे की कमी को पूरा करना पड़ सकता है। इससे आपकी लाइफ के गोल्स को लेकर सीरियस रिस्क पैदा हो सकता है। महीं जिनके इंकम रेगुलर नहीं है, उनके लिए चीजें और मुश्किल हो सकती है। इसकी वज़ा यह है कि कभी भी आपको काम के किलत हो सकती है और रुपए पैसों की भारी कमी से चूजना पड़ सकता है। इसी बीच अगर आपका कोई लोन चल रहा है या किसी तरह की EMI चल रही है तो ये भी आपके फाइनांस पर सीरियस इंपेक्ट डाल सकता है। इसलिए आपको अपने गोल के हिसाब से चुने गए एसिट में हर महीने इंवेस्ट करना चाहिए। चाहे आपके इंकम कितनी भी रही हो। किसी भी और इंवेस्टर की तरह बच्चों की एजुकेशन, शादी या अपने रिटार्मेंट जैसे गोल को पूरा करने के लिए एक्विटी में इंवेस्ट जरूर कीजिए। दोस्तो कम खर्च करना हम बहुत सी हस्तियों से सीख सकते हैं। जैसे 1958 में वारिन बफिट ने 31,500 डॉलर में पांच बैटरूम का घर खरीदा और तब से इससे बाहर नहीं निकले। वो एक बड़ा और अधिक मेंगा घर खरीज सकते थे लेकिन उनकी मित्वैता का शायद यही कारान है कि वो दुनिया के सबसे अमीर लोगों में से एक हैं। यही बोरिंग टी-शिर्ट और जीन्स रोज बहनते हैं। कम सामान खरीदना वास्तों में आपको अमीर बनने में मदद कर सकता है। और इनी वज़ा से यह अमीर लोग फिनेशल फ्रीडम अचीव कर पाएं। हमेशा याद रखिए कि कम खर्च करने से दू चीज़े आपके पक्ष में काम करती हैं। पहली यह कि आपके पास अपनी फ्रीडम के लिए अलग रखने के लिए अधिक धन होगा। दूसरी यह कि आप सीखेंगे कि जीवित रहने के लिए आपको बास्तों में बहुत कम सामांग के अविशक्ता होती है। जिससे आपको अधिक पैसा अलग रखने में भी मदद मिलती है। टैक्स की प्रक्रिया को समझेए। दोस्तों हम सब ये जानते हैं कि किसी देश के विकास एवम तरक्रिय के लिए वहां की जनता जो टैक्स देती है उसी का इस्तिमाल करके वहां की सरकार देश की तरक्रिय करती है। और उससे फाइदा उठाना आना चाहिए। सबको लगता है कि अमीर लोग ज्यादा टेक्स देते हैं, पर ऐसा नहीं है। अमीर लोग टेक्स और उससे जुड़े सभी कानूनों को अच्छी तरह से समझते हैं वो लोग नहीं जानते कि कॉर्परेशन जैसी कोई चीज नहीं होती है। ये केवल एक फाइल का फोल्डर होता है, जिसमें कुछ कानूनी दस्तवेज लगे होते हैं और जो राजसरकार की एजनसी में दज होकर किसी वकील के आफिस में रखे जाते हैं। ये कोई फैक्टरी ये लोगों का समूँ भी नहीं होता है। कॉर्परेशन केवल एक कानूनी दस्तवेज है जो एक ऐसी कानूनी बॉड़ी बना देता है जिसकी कोई आत्मा नहीं होती। और इसके लिए मेर लोग या तो खुद सीखते हैं या ऐसी लोगों को जॉब में रखते हैं जो फैनेशली इंटेलिजेंट हैं। आप फैनेशल स्टेट्मेंट्स को अच्छे से पढ़ और समझ सकते हैं। इस योगिता से ही आप किसी कंपणी की कमजोरियों और मजबूतियों को पहचान सकते हैं। इसके बाद आता है इन्वेस्टिंग ये पैसे से पैसा कमाने का विज्यान है। इसमें तकनीकों, रणनीतियों और फार्मूलों की जरूरत होती है। फिर आता है अंडरस्टेंडिंग मार्केट्स ये सप्लाई और डिमांड को समझने का विज्यान है। निवेश करने से पहले उसके फंडमेंटल्स और एकोनॉमिक पहलों को समझनी की जरूरत होती है। साथी मार्केट की तकनीकी पहलों को जाननी की जरूरत है। जो की भावनाओं द्वारा संचालित होता है। और फिर आता है दल लाओ, अकांटिंग, इन्वेस्मेंट, मार अमीर बन सकता है, जो किसी कर्मचारी या चोटे बिजनसमेन के लिए संभव नहीं है। कर्मचारी कमाते हैं और टैक्स चुकाते हैं और फिर जो बचता है उससे अपना खर्च चलाते हैं। लेकिन एक कॉर्पोरेशन कमाता है, जितना खर्च कर सकता है, करता है, फिर बच से टिप्स दे रही हैं जिनका इस्तिमाल करके एक आम इंसान अपने जीवन में पूल रूप से कर्द मुक्त हो सकता है। अगर बात करें इन नियमों की तो सबसे पहले फानेशल फ्रीडम उस स्टेज को कहते हैं जिसे अगर आपने हासिल कर लिया तो आपके असेट से इतना रिटर्न या इनकम मिलती रहेगी कि फिर कभी आपको काम करने की जरूरती नहीं पड़ेगी। आप अपनी मर्जी से जब चाहें जहां चाहें जा सकते हैं। जो कि एक जौब करने वाले इनसान के लिए किसी सपने से कम नहीं होता। आज फानेशल फ्रीडम को पाने और अपनी लाइफ को सेट करने के तरीके आप जानने वाले हैं। जी हाँ आप आप समझेंगे कि आप फानेशल फ्री कैसे हो सकते हैं। ये एक ऐसी बुक है जिसमें आथर गारंटी देती हैं। अगर उनके दिये गए इन त्री स्टेप्स को आप फालू करते हैं तो आप भले ही किसी भी स्टेज पर हूँ, कुछ भी करते हूँ, कितना भी पैसा कमाते हूँ, ये मैटर नहीं करता। लेकिन आप पांच में से दस साल में फैनेशल फ्री हो जाएंगे। फिर आपके पास हर महीने उतना पैसा तो जरूर आएगा जितना आप खर्च करते हैं। दरसल फैनेशल फ्रीडम वो होती है जब आपको कोई काम ना करना पड़े। बिना काम किये हुए आपके पास पै फिर अपनी लाइफ को और भी अच्छे तरीके से जी पाएंगे। लेकिन हकिकत में ऐसा होता नहीं है। 90% लोगों को देखिए तो वो पूरी लाइफ जॉप करते रहते हैं। उनका पूरा टाइम ऐसे जाता है जो वो दूसरों को दे कर रखते हैं। वो लोग उनका फिरंड से ही इतने पैसे आएंگे जन से आपकी लाइफ स्टायल बहुत अच्छे तरीके से चलेगी। फिर आप अपने हिसाब से अपनी लाइफ को इनजॉई कर सकते 생 sür שמצ्दि हैं। ऑफर कहते हैं कि अगर आप अपनी लाइफ में इन 3 स्टप्स को फालु करते हैं तो 5 से दस सालों में आप financial free हो जाएंगे उतना तो आपके पास definitely आने लगेगा जितना आपके पूरे महीने का खर्च होता है लेकिन दोस्तों कर्स की तो आपको saving करने से पहले ही चुट्टी करनी होगी क्योंकि interest बढ़ता जाएगा और कर्स का माउंट भी पढ़ता जाएगा अगर आपके पास कोई भी loan है तो luxury's को भूल जाएगे restaurant में खाना खाने मत जाएगे सस्ता public transportation यूज कीजिए कोई property या महंगी चीज़ मत खरीदिए साथ में invest भी मत कीजिए सबसे पहले loan free हो जाएगे अगर आपके पास multiple loans हैं तो ज्यादा interest वाला loan सबसे पहले पूरा गीजिए और फिर कम interest वाला दोस्तों ये सारी चीज़ें आपको daily basis पर follow करनी है जब तक कि आपकी savings 25,000 डॉलर की ना हो जाए यानि कि एक घर खरीदने के बराबर ना हो जाए ध्यान रहे कि इस amount में एक से 2 लाक रुपए emergency fund के रूप में हमेशा आपके पास रहें तो ये तो हुई author के द्वारा बताए गई बात लेकिन आप एक और भी काम कर सकते हैं जाब के साथ side income को भी आप continue रख सकते हैं आज technology बहुत ही fast है हम बहुत सारे part time काम भी कर सकते हैं जो online हो सकते हैं जिसमें आपको बाहर जाने या ज्यादा efforts करने की जरूरत नहीं है जैसे की blogging करना या you tubing करना हमेशा ध्यान रखिए कि अगर आपको दुनिया के साथ चलना है तो आपको दुनिया के साथ बदलना होगा तो उसके लिए आपको update होना जरूरी है जो चीजें आज आप सीख रहे हैं वो दिन पति दिन बदलती जा रहे हैं आपको next और भी information की जरूरत है तो आपको हमेशा सीखते रहना है हमेशा आप उन चीजों पर फुकस कीजिए जो आपका attitude चेंज करें आपकी wealth को चेंज करें जहां से आपकी saving हो अपनी skill को grow करते रहे साथ ही अपनी financial education को भी increase करते रहे बुक्स पढ़ते रहे पॉड़कास्ट तुनते रहे अपनी दोस्ती उन्हीं लोगों से रखिए जिन्होंने वो चीज अचीव कर लिये जो आप अचीव करना चाहते हैं इस केस में financial freedom के लिए अगला कदम वो शुरू करना है जिसे राम से depth snow ball कहते हैं यानि कि मान लीजिए कि आप एक चोटा सा snow ball बनाते हैं के लिए कर सकते हैं अपने सभी रिणों की सूची बनाएं और उन्हें सबसे चोटे से शुरू करते हुए आकार के अनुसार करम बद्ध करें फिर पहले वाले का भुक्तान करें हाँ भले ही ये आपके फोन बिल के लिए केवल 10 डॉलर का बकाया हो ये आपके किसी मित्र का कुछ पैसा बकाया हो आप जितनी छोटी शुरूआत करेंगे उतना अच्छा होगा प्रतेग पार किया हुआ रिण जो आपकी सूची से गायब हो जाता है आपको आत्म विश्वास देता है कि आपको अगली बड़ी चीज को लेने के आवशकता है जब तक कि केवल आपका विशाल बंधक नहीं बचाए लेकिन तब तक आपके पास एक बार और इससे छुटकारा पाने के लिए लंबा समय होगा दोस्तों कर्द मुर्ट जीवन जीने के लिए याद रखने वाली दूसरी बात यानि खर्च और मुलियों को समझना ज्यादा जरूरी है विक्तियों को हमेशा अदे खर्च के समय सोचना चाहिए कि इसमें से कितना जरूरत का है और कितना खर्च नहीं करने से काम चल जाएगा खर्चों के लिए एक बजट बनाना क्रेडिट कार्ट खातों की चांच करना नई आदतें विक्सित करने का प्रयास करना जैसे कि बाहर खाने के बजाए घर पर खाना बनाना इससे आप ज़्यादा खर्च से बच सकते हैं काम पर प्रमोशन या बूनस मिलने पर हर कोई खुश होता है हाला कि एक बैंक खाते में अतरिक्त नगदी रखना फायदे वाली बात नहीं है जो हर साल दो प्रतिशत या धाई प्रतिशत ब्याज देती है कि कहते हैं अतरिक्त पैसे को निवेश करके इसे बुद्धिमानी से उप्योग करना चाहिए जो लोग पहले से ही भारी कर्ज के बोश तले दबे हैं वो कर्ज चुकाथी रणनीती बना सकते हैं पहली बात यह है कि किसी भी नए कर्ज से बचना चाहिए खासकर क्रेडिट कार्ट के कर्ज से अगर एमाई का भुक्तान करना मुश्किल हो रहा है तो आप कुछ निवेश या गेर आई पैदा करने वाली संपत्तियों को बेचने और कर्ज चुकाने के लिए आई काउप्योग करने की योचना बना सकते हैं लोन को मैनेज करते समय अपनी आई और आउटगोईं की एक लिस्ट तयार करें निर्धारित लागतों को पूरा करके काम शुरू करें जिने हर महीने जमा या बढ़ाया नहीं जा सकता है जैसे किराया, एमाई, भुजन का खर्च, वहना दे उपलव दे डिस्पोजेबल आई के साथ रियलिस्टिक होना महत पूर्ण है ये तैकरें कि डे टू डे लिविंग के लिए कितने रुपए की आवशकता होगी इसके बाद वेरियेबल खर्चों को ट्रैक करें जैसे बाहर खाने के खर्च और आउनलाइन खरीदारी तो दोस्तों कर्ज से बाहर दिकले के लिए आप या तो एक या कॉंबिनेशन पुनर भुगतान रणनीतियों को अपना सकते हैं आप नियूनितम से अधिक भुगतान कर सकते हैं या लोन स्नोबॉल विकल्ब को अपना सकते हैं अगर आपके पास सर प्लस सेविंग्स है तो आप अपने लोन को कम करने के लिए हर महिने दे नियूनितम राशी से अधिक का भुगतान कर सकते हैं आप निर्धारित नियूनितम से अधिक भुगतान कर सकते हैं आप कम से कम प्रत्यिक भुक्तान अवधी पर लगाए गए ब्याच को कम कर सकते हैं। इस तरह से आप राशी के अनुसार पुनर भुक्तान लिस्ट को प्रात्मित्त दे सकते हैं। ये विधी आपके लोन को धीरे धीरे और लगातार समाप्त करने में आपकी साहता करेगी। अनुभवों का मेल ही है जीवन। दोस्तो मेरी हंट ने किताब में बड़ी ही सहचता के साथ समझाया है कि जीवन में एक्सपीरियंस का बहुत ज्यादा महत्व है। क्योंकि जब आप एक बार चीज़ें एक्सपीरियंस करना शुरू कर देते हैं तो अपने इस एक्सपीर जीवन का आनंद लेने की अनुमती है। दोस्तो आपको कभी भी ये दिखावा करने की जरूरत नहीं है कि आपके पास पैसा है या आप फानेंशल फ्रीडम हासिल कर चुके हैं। जब आप फानेंशल फ्रीडम हासिल कर लेंगे तो जहिर सी बात है कि मानसिक शान्ती की अन आपकी हेल्थ भी अच्छी होनी शुरू हो जाएगी। ऐसा महसूस होगा जैसे जीवन की सारी समस्याइट दूर हो गई हूँ। इससे जादा कोई व्यक्ति अपने जीवन में क्या चाहेगा। अंतिम फानेशल फ्रीडम टिप काफी महत पूर्ण है। मान लिजे कि आप मेरी हंट दौरा बताए गई सलहा और सिफारिशों का पालन करते हैं। कर्ज से बाहर निकलते हैं और अपनी बच्छत को बढ़ाते हैं। ये अभी आपकी मदद करने के लिए पर्याप्त हो सकता है। लेकिन क्या होगा अगर ऐसा नहीं हो, क्या आप इसके लिए तयार रहेंगे। यदि आपके पास वो नौ से पांच की नौकरी है, तो अपनी कमपनी से सेवा निवरित्ती योजना जोड़ने के बारे में बात करें। या ये देखने के लिए जाचें कि क्या आप पहले से ही इसके लिए कटौती कर रहें हैं, कटौती आपके खाते में आने से पहले ही निकाल ली जाती है, इसलिए आपको ऐसा कभी नहीं लगता कि आप पैसे खो रहें हैं, और समय समय पर इसकी जाच करना और अपनी और इमानदार होने के लिए यदि आप बहुत पैसा नहीं कमाते हैं तो वो संक्या बहुत अधिक लग सकती है। इसके लिए इसके बजाए एक ऐसे लक्ष के साथ शुरुआत करें जिसे आप सहन कर सकते हैं। अधिक उच्छ क्रेडिट कार्ड बिलाता है तो अपने आपात काली निधी का उप्योग ना करें। अधिक सक्रिया आए अफसरों को लेने पर ध्यान किनरित करें ताकि आप इसे तेजी से भुगतान कर सकें। दोस्तों कॉन्फिडेंस एक महान लीडर का सबसे बड़ा गु इसमे के बिना आप एक महान लीडर नहीं बन सकते। अगर आपके बॉस को आपको ये बताने की जरूरत नहीं पड़ती कि आपको क्या क्या करना है तो इसका मतलब ये है कि आप में आगे बढ़कर पहल करने की एबिलिटी है और आप बखुभी अपनी सभी जिमेदारियों का ध्यान दख सकते हैं। पहल करना यानि इनिशेटिव लेना सकसेस के लिए बहुत इंपॉर्टन क्वालिटी होती है। लाखों कमाने वाले बिजनिस ओनर्स बनने के लिए आपको एक अच्छा और एफिशेंट लीडर बना होगा। लीडरशिप कोई चीज नहीं है जो आपको लग से मिल जाए। या जिसे आप घर बैठे बैठे ऑनलाइन खरीच सकते हैं। इसके लिए आपको आगे बढ़कर सही समय पर सही डिसीजन देना होगा। इसका बेस्ट एक्जामपल है माइक्रोसॉफ्ट। दुनिया के कौने कोने में पहले इस बिजनिस इस बिजनिक्स मैगजीन में बड़ा ही दिलस्फ आर्टिकल शवा था। इस आर्टिकल ने उस समय तहलका मचा दिया था क्यूंकि उसमें दुनिया के पहले कंप्यूटर के बारे में लिखा था जो आम लोगों के इस्तमाल के लिए बनाया गया था। उसका नाम था अल्ट इस मचीन के लिए बेसिक लेंग्वेज की कोड लिखने में चुट गए। उन्हें ना दिन के सुथी ना रात की। सबसे मज़ेदार बात तो ये थी कि उनके पास वो मचीन थी भी नहीं क्यूंकि सिर्फ कोड बनाना काफी नहीं था। उसे मचीन में डाल कर चेक करना भी बहुत जरूरी था। वो दोनों उस वक्त हरवर्ड यूनिवसिटी में पढ़ते थे। उन्होंने वहां माजूद अल्टायर से मिलता जुलता पी डी पी टैन मचीन का इस्तिमाल किया। उस वक्त अगर उनके पास कुछ था तो वो था उनका कॉन्फिटेंस और कुछ अलक करना शुरू किया तो वहां पर काम करने वालों के लिए ये किसी चमतकार से कम नहीं था। एड ने तुरंद कहा कि वो बिल और पॉल के साथ काम करना चाहते थे। फिर उन्होंने कांट्रेक्ट साइन किया और ऐसे माइक्रोसॉफ्ट जैसे यूनिक ब्रैंट का जनम हुआ बिल और पॉल का काम इतना बेहतरीन था कि वो बहुत जल्द ही दिन दूनी राच चोगनी तरकी करने लगे। लेकिन वो यहां रुके नहीं बलकि आगे पढ़ते रहे। इसका सबसे बड़ा कारण था कि वो हर बार अल्टायर के लिए नया कोड बना कर उसे और भी बेहतर बनानी की कोशिश में लगे रहे। बिल और पॉल सिर्फ अपने आइडिया की वज़ा से सक्सिस्फुल नहीं हुए। बलकि हर वो चीज जो उनके काम आ सकती थी उसे आजमाने का उनमें जो अटूट विश्वास था उसने उन्हें इतना उपर तक पहुँचाया। वो कभ पहते हैं मेरी हंट ने ये बुक समरी खास उन लोगों के लिए लिखी है जो अपनी जीवन में अमीर बना चाहते हैं। लेकिन कर्ज में डूपा होने की वज़ा से वो इस रह पर चल नहीं पा रहे हैं। इस कताब में मेरी हंट ने उन कोल्ड़न रूल्स के बारे में बता और जोЗ मरा की जिन्दगी में शामिल किया जा सकता है. लेकिन इसके लिए किसी भी व्यक्ति को स्ट्रोंग विल पावर की जरूरत होगी. किताब में ये पहला रूल है कि कोई भी व्यक्ति अमीर बन सकता है. उसे बज़ खुद को इस्तिमाल करने की जरूरत होती है. दौलत कार्थ क्या है और आपको ऐसा क्या मिल जाए कि खुद को आप दौलत मंद समझने लगें। तो सबसे पहले आपको ये निश्चित करने की जरूरत है कि आखिर आपके लिए दौलत के क्या माइने हैं। बिना इसे परिभाशित किये आप आगे नहीं बढ़ सकते हैं। इसलिए आपको कितना पैसा चाहिए, कितनी गाड़ियां चाहिए, बैंक में कितना पैसा चाहिए, आपकी परिभाशा सही है या गलत, ये आपका लक्ष है और ये आपका निरने हैं। अपने लाइफ टार्गेट को लेकर मेरी हंट कहती हैं कि कि किसी भी लक्ष को पाने के कब से सफर शुरू करना है, कैसे करना है और कब मंसिर पानी है कितना समय लगेगा और रासने में किन किन परिस्थितियों का सामना करना पड़ेगा अपने लक्ष तक पहुंचने के बाद आप उस दौलत का क्या करेंगे उसका कहां इस्तमाल करेंगे, ये सब तह करना होगा कुछ सावधानी बरतने की सलह देते हुए मेरी हंट ने बताया है कि आप क्या करने जा रहे हैं ये तब तक किसी को भी ना बताएं, जब तक आपको किसी की मदद की जरूरत ना हो इसलिए हमेशा यही प्रयास करें कि अपने लक्ष को आप हमेशा रास बना कर रखें क्योंकि आपका प्लान जानने के बाद लोग आपको निराश करने वाली बातें सुना सकते हैं वो आपको ऐसा ना करने की भी सलह देंगे और हो सकता है वो आपका मजाग भी उड़ाएं वहीं आपका प्लान चोरी भी हो सकता है इसलिए जब तक आप सफल ना हो जाएं किसी को अपनी उज़ना के बारे में ना पताएं ये तो आपको पता होगा कि पैसे पेड़ में नहीं उकते उसके लिए मेहनत करनी पड़ती है अगर आप आलसी हैं देर से सोते हैं और सुबह देर से उड़ते हैं तो अमीर बनने का रास्ता आपके लिए औरों से ज़्यादा मुश्किल है मेरी हंटरी ने बताया है कि ज़्यादा ते लोग इसलिए पीछे रह जाते हैं क्योंकि वो यही सोचते हैं कि उनके पास पैसे नहीं है वो मेहनत ना करने के हजारों बहाने बनाते हैं और कटिन परिश्रम करने के लिए तक्यार नहीं होते हैं इसलिए वो लोग किसी लौटरी टिकट खरीदने में ज्यादा दिल्चस्पी दिखाते हैं जबकि वो चाहें तो हर महीने पैसे बचा कर अगले दस सालों में बहुत सारे पैसे जोड़ सकते हैं। इसके साथी मेरी हंट ने ये भी बताया है कि आप जो भी काम करना चाहते हैं उस काम को जल्दी से जल्दी शुरू कर दीजें। इससे आपका समय पर बात नहीं होगा। अगर आप कोई काम करने के सोच रहे हैं तो उसे बाद में करेंगे ये सोच मत रखें। बलकि वो काम आज ही शुरू करना है ये सोच रखें। तभी आप धनवान बन सकेंगे। इसके साथ साथ जीवन में पैसा बचानी की शुरूआ जल से जल कीजिए। अगर किसी ने 25 साल की उम्र से शुरूआत कर दी तो सिर्फ एक लाख रुपए सालाना के निवेश उसे 60 साल की उम्र में 5 करोड रुपए का मालिक बना देगा। इसके लिए 12% सालाना रिटन का नुमान लगाया गया है। अगर निवेश शुरू करने में 10 साल की देर हो जाए तो इतनी ही प्रुपटी जुटाने के लिए सालाना निवेश साड़े 3 लाख रुपए करना पड़ेगा। वहीं अगर आप 45 साल की उम्र में बचा शुरू करेंगे तो अगले 15 साल में 5 करोड जुटाने के लिए आपको सालाना 12 लाख रुपए का निवेश करना होगा। दोस्तु अमेर बनने के रह में सबसे बड़ी सम細 सहाती है आपका खर्च। अगर आप जेप से जदा खर्च करते हैं तो आप अमीर नहीं बन सकते हैं। ज्यादा तर अमेर आदमी अपने खर्च को सिमित करते हैं और पैसे को बचाकर रखते हैं और मिलता है तो दोस्तों जब आपको अमीर बनना है तो मेहनत के साथ खुद को कुछ नया सिखाते रहे आज समय के साथ हर एक चीज में competition देखने को मिलता है और इस competition में वही जीता है जो रोज खुद को इस मुकाबले के लिए तैयार करता है इस audiobook summary को आखिर तक सुनने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद अपना बहुमूल्य feedback comment box में जरूर शेय करें राधे राधे दोस्तों अजय को आपका बहुत-बहुत-धन्यवाद झाल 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 झाल